Hi guys, hope you all are doing good. So आज से हम एक नई सीरीज शुरू कर रहे हैं stock market को लेके, जो कि स्पेशली डेडिकेटेड रहेगा beginners के लिए। आप stock market के बारे में कैसे जान सकते हैं, आप इन्वेस्ट कैसे कर सकते हैं, आप ग्लोबल सिनेरियो को कैसे समझ सकते हैं, ये सारा हम इस सीरीज़ में डिस्कस करेंगे। और इसमें और भी इंफॉर्मेशंस ऐड कर दी जाएंगी कि कैंडल्स क्या होती हैं, पैटर्न्स कैसे डिस्कस किए जा सकते हैं, ऑप्शंस क्या होते हैं, डेरिवेटिव्स क्या होते हैं, स्ट्राइक प्राइस क्या होते हैं। तो ये कंप्लीट एक सीरीज़ आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो I hope आप इस सीरीज़ को एंजॉय करेंगे। So let's start.
Audio Jungle. Audio Jungle.
तो फर्स्ट पोर्शन हमारी वीडियो का है what is stock market. Stock market के बारे में आपने बहुत सारा सुना होगा या देखा होगा, बहुत सारी अफवाहें सुनी होगी कि हमेशा stock market में लोग बर्बाद हो जाते हैं, लोगों के घर बिक जाते हैं, लोग फाइनेंशियली क्राइसिस में आ जाते हैं, बैंकरप्ट हो जाते हैं। बट जब वो सिनेरियोज आप डीपली स्टडी करते हैं तो आपको बहुत सारी चीज़ें ऐसी लगती हैं कि बहुत जगह रॉन्ग investment हो गया, गलत टाइम पे एंट्री होगी, गलत टाइम पे एग्जिट हो गया। तो ये एक जो ओवरव्यू stock market को लेके बनाया गया है स्पेशली इन इंडिया कि एक stock market मोटे मोटे तौर पे एक जुआ है। तो बेसिकली ये एक गैम्बलिंग नहीं है, it is not a जुआ। ये कंप्लीटली एक फंडामेंटली, एक टेक्निकली जो इंसान इसको एनालाइज कर सकता है, जो इसको स्टडी कर सकता है, जो इसको समझ सकता है, वो यहाँ पे बहुत अच्छा ग्रोथ कर सकता है। आपके सामने बहुत सारे एग्जाम्पल्स होंगे, दुनिया में रिचेस्ट पर्सन्स की बात कर दी जाए, इंडिया में रिचेस्ट पर्सन्स की बात की जाए जो बहुत कम टाइम में रिच बने हैं, वो सारे stock market को लेके ही बने हैं। तो बेसिकली वो उनका स्टडी, उनका टेक्निकली एनालिसिस, उनका फंडामेंटली एनालिसिस, उनका कंपनी को लेके सोच, उनका investment का टाइम परफेक्ट होता है। तो that's why वो लोग वो market को लेके एक अलग व्यू रखते हैं और सेम market का व्यू जो लोग market में गैम्बलिंग के माइंडसेट से आते हैं वो कुछ अलग रखते हैं। आपके फ्रेंड सर्कल में, आपके घर में, आपके रिलेटिव में बहुत सारे लोग होंगे। अगर आप बोलेंगे कि मैं stock market में कैरियर शुरू कर रहा हूँ या मैं एज अ ट्रेडर कैरियर शुरू कर रहा हूँ, तो वो आपको बहुत सारी फ्री में एडवाइस दे देंगे। तो बेसिकली फ्री एडवाइस वो लोग देते हैं जिनको खुद पता नहीं है कि stock market क्या है, क्या फंडामेंटल्स हैं, क्या टेक्निकल है, क्या ग्लोबल सिनेरियोज हैं, कैसे हम इसमें ट्रेड कर सकते हैं, कैसे हम बेनिफिट्स ले सकते हैं। रिसेंटली स्पेशली लास्ट एक साल से बहुत सारे लोग stock market में जुड़े हैं, नए हैं, और मोस्ट ऑफ देम इसलिए जुड़े हैं कि उनके पास या तो कोई और प्रोफेशन नहीं था, या उनकी जॉब चली गई, या वो आ, किसी से सुन के market में आए कि stock market भी एक चीज़ है जहाँ पे कैरियर शुरू करा जा सकता है। बट उनका व्यू ठीक नहीं होता, उनका माइंडसेट सही नहीं होता है। वो फर्स्ट डे से ये सोचते हैं कि मुझे एक अच्छा खासा investment आए, सपोज करो वो टेन थाउजेंड कैपिटल के साथ आते हैं और वो चाहते हैं अगले दिन ये ट्वेंटी थाउजेंड हो जाए, फिफ्टीन थाउजेंड हो जाए, लाइक कि hundred percent return within one day. तो ऑब्वियसली उनका माइंडसेट जो रहता है वो एक गैम्बलिंग माइंडसेट रहता है। तो Stock Market में स्पेशली जो लोग सक्सेस हुए हैं उनका माइंडसेट ही उनकी सक्सेस का रीजन होता है। तो बेसिकली स्पेशली जो beginners को काम करना चाहिए वो स्पेशली अपने माइंडसेट पे करना चाहिए। हम इस पे आगे एक कंप्लीट सीरीज बनाएंगे कि माइंडसेट को कैसे कंट्रोल किया जा सकता है, अपने इमोशंस को कैसे market में कंट्रोल किया जा सकता है, बड़े लॉसेज को कैसे छोटे लॉसेज में कन्वर्ट किया जा सकता है, छोटे प्रॉफिट को कैसे बड़े प्रॉफिट में कन्वर्ट किया जा सकता है। तो ओवरऑल जो Stock Market है ये एक जुआ नहीं है, इट इज़ अ प्लेटफॉर्म जहां पे आप सबसे कम टाइम में सबसे अच्छा ग्रो कर सकते हैं। बट रीजन इज कि आपका टेक्निकल सही होना चाहिए, आपका फंडामेंटल सही होना चाहिए, आपकी स्टॉक सिलेक्शन अच्छी होनी चाहिए, आपका कंपनी का स्टडी अच्छा होना चाहिए, आपको उसके बैकग्राउंड, उसके फाइनेंशियल स्टेटमेंट, उसका रिटर्न्स, उसका प्रॉफिट, एवरीथिंग आपको आइडिया होना चाहिए कि पिछले दो साल चार साल से कंपनी ग्रो कर रहा है या डूब रहा है या फिर लॉसेज में है, प्रॉफिट में है, कितने प्रॉफिट में है, कितने लॉसेज में है। तो जब ये सारी चीज़ें आप एनालाइज करेंगे और साथ के साथ आप ये देखेंगे कि स्टॉक इस टाइम किस रेंज में चल रहा है, ओवर बॉट में तो नहीं चल रहा है कि बहुत ज़्यादा बिक चुका है अभी ये डाउनफॉल करने वाला है, या बहुत ज़्यादा डाउनफॉल में है तो क्या ये राइज कर सकता है। तो बेसिकली ये जो कंप्लीट एंट्री का एक सेगमेंट रहता है ये यहाँ पे प्रोफेशनल और एक beginners में डिफरेंस आ जाता है। तो आई थिंक सारा हम डिस्कस करेंगे आने वाली सीरीज में कि कहाँ पे आपको एंट्री करना चाहिए, कैसे एग्जिट करना चाहिए, कैसे स्टॉक सिलेक्शन होना चाहिए। तो this is all about the stock market mindset. Second thing है कि ये इंपॉर्टेंट क्यों है। Stock Market को आपने समझ लिया तो ये इंपॉर्टेंट क्यों है। ऑब्वियस सी बात है, अगर किसी चीज़ की इंपॉर्टेंस नहीं होगी तो उसकी वैल्यू भी नहीं होगी। ये इंपॉर्टेंट इसलिए है कि आई थिंक आज की डेट में सबसे अच्छा और सबसे रिलायबल अगर आप जहां पे इन्वेस्ट कर सकते हैं वो एक Stock Market है। अगर आप इसको पॉजिटिव साइड में देखें, यहां पे आप डायरेक्टली एक कंपनी के इन्वेस्टर बन जाते हैं, एक कंपनी के पार्टनर बन जाते हैं और मनचाही कंपनी के। जिस भी कंपनी में आप इन्वेस्ट करेंगे तो आपके पास एक पोर्शन ऑफ राइट्स, एक पोर्शन ऑफ ऑनरशिप आ जाता है डायरेक्टली कंपनी का, कि दैट मींस एक परसेंट अगर किसी कंपनी के आपके पास शेयर्स हैं तो आप एक परसेंट प्रॉफिट में उस कंपनी के हिस्सेदार हैं। और सेम इन रिवर्स कि अगर एक परसेंट लॉस होता तो आपको रिवर्स भी करना पड़ेगा एक परसेंट मनी अपना। तो आप मन चाही कंपनी में इन्वेस्ट कर सकते हैं। आप टीसीएस में करिए, इन्फोसिस में करिए, टाटा की किसी भी बड़ी कंपनी में करिए, रिलायंस में करिए, किसी बड़े बैंक में, एचडीएफसी, आईसीआईसीआई। तो बेसिकली आप इन्वेस्ट कर रहे हैं कंपनी में। Market is just a medium.
ये एक माइंडसेट रखना पड़ेगा और ये एक थिंकिंग रखनी पड़ेगी जब भी आप इन्वेस्ट कर रहे हैं। आप डायरेक्टली ऐसा नहीं सोच सकते कि Stock Market मुझे पैसा देगा। पैसा Stock Market नहीं देगा, पैसा आपको कंपनी देगी। अगर आपने इन्वेस्टमेंट से पहले उस कंपनी के बारे में उसके सिनेरियोज पढ़ लिए हैं, उसकी प्रॉफिट शीट देख ली है, प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट्स देख लिए हैं, उसके पुराने रिकॉर्ड्स देख लिए हैं, रिसेंटली उसका टर्नओवर्स देख लिया है, तो उसके लाइबिलिटीज देख लिए हैं, तो बेसिकली आप एक फंडामेंटली उसको ब्रीफ आउट कर रहे हैं, उसके बारे में पढ़ रहे हैं और उसके बाद आप इन्वेस्ट कर रहे हैं। आप ऐसे ही मन चाहे हर किसी कंपनी में नहीं इन्वेस्ट कर सकते हैं कि आज फ्रेंड ने बोला कि ये कंपनी का शेयर बढ़ेगा, आपने इन्वेस्ट कर दिया और नेक्स्ट डे शेयर डाउन, और आपको वैसे साइकोलॉजिकली प्रेशर पड़ जाएगा कि फ्रेंड की सजेशन भी गलत होगी और आपका पैसा भी डूब गया। तो बेसिकली ये इंपॉर्टेंट इसलिए है कि एक तो आपको बिना किसी फॉर्मेलिटीज के बहुत बड़े एक प्रोसेस के जाने के बजाय आप डायरेक्ट एक कंपनी में हिस्सेदार बन जाते हैं और आप इसमें लॉन्ग टर्म भी बन सकते हैं, शॉर्ट टर्म भी बन सकते हैं, मीडियम टर्म भी बन सकते हैं। ये आपके माइंडसेट पे है कि आप कितना लंबा इन्वेस्ट करना चाहते हैं और कितने परसेंट प्रॉफिट के माइंडसेट के साथ आप आए हैं। सपोज करो आप चाहते हैं कि आपका पैसा डबल हो और आपका पैसा किसी कंपनी ने दो साल में डबल करके दे दिया और आप वहां पे एग्जिट कर गए, तो इसको हम बोल सकते हैं कि आप एक मीडियम टर्म इन्वेस्टमेंट के माइंडसेट से आए। देन सेकंड एक कंपनी है जिसने पांच साल में आपका पैसा डबल करके दिया, तो आप वहां पे एक सिनेरियो ये बन जाएगा कि आप लॉन्ग टर्म माइंडसेट के साथ आए हैं। तो basically this is the importance of the share market कि आप कैसे इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं, कैसे अपना कैरियर बना सकते हैं और कैसे मनचाही कंपनी के आप मालिक बन सकते हैं। आप share market के बारे में जानते हैं, आप इसकी इंपॉर्टेंस के बारे में जानते हैं, पर इसको स्टार्ट कैसे करें? तो स्टार्ट करने के लिए सबसे पहले आप लोगों को डीमैट अकाउंट खोलना पड़ेगा, जिसका रेफरेंस लिंक मैंने आपको दो बहुत अच्छी कंपनीज के लिंक्स मैंने अपनी जॉब डिस्क्रिप्शन में डाल रखे हैं। आप चाहें तो वहां पे क्लिक करके डायरेक्ट आप अपना डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हैं। और मैं चाहूँगा कि आप डीमैट अकाउंट खोल लें ताकि नेक्स्ट जो वीडियो आएगी उसका हम लाइव जब एनालिसिस करेंगे तो वो एनालिसिस आप अपने डीमैट अकाउंट्स में भी करें। और जिन कंपनीज के मैंने लिंक दे रखे हैं उनमें मैं खुद एनालिसिस करता हूं, तो जो भी चीज़ें मैं वहां पे दिखाऊंगा तो आप डायरेक्ट अपने अकाउंट में भी रिलेट कर पाएंगे कि कैसे टाइम फ्रेम कहां से सेलेक्ट होता है, कैसे हम कैंडल पैटर्न को सेलेक्ट कर सकते हैं, कैसे हम स्टॉक को सेलेक्ट कर सकते हैं, कैसे टाइम फ्रेम चेंज कर सकते हैं, कैसे हम और डेरिवेटिव्स को यूज़ कर सकते हैं। So that's it for today and let's meet in next video. Thank you.